हमलो दोस्तों नमस्कार आप सबका प्रस्ट्र स्वागत है मेरे शुट्युव चाइनल पर दोस्तों आज किस व्र्सस organization मैं देखने में आलंस गते की अप पर्पोट के बारे में दोनों टीमों की प्रोबरबल एलन किस तरह से उसके बारे में कुछ प्लियरों के स्टाइट्स में आपको दिखाऊंगा जिसे का आपको खुद की एक विनिंग टीप बनाने में आसा नहीं हो जाएगी हो जाएगी चाहे हो ड्रीमिलोन को आप फिर को क सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी कर लीजिए साथे साथ बेल आइकन को प्रेस करके आल पर भी क्लिक करना ना बुले ताकि ऐसे वीडियो आप तक पोश्टे रहे तो वीडियो को शुरू कते हैं मैच की डीटेल से एन एस एस वर्सेस जेड सीसी की बीच य याने कल सुभह 9 बजे यह मैच होने वाला है आप अगर यह मैच लाइव देखना चाते तो ज़रूर देख सकते हैं फैन कोड पर यह मैच लाइव देख सकते हैं अब बात कर लेते पिच रिपोर्ट की तो पिच रिपोर्ट के नुसार यहां पे पुछले कुछ मैचेस में गेन बाजी हावी हो रही है जिया दोस्तों गेन बाजी को काफी मदद मिल रही है खास करके स्पिनर्स को यहां पे जादा अच्छी मदद मिल रही है तो यहां पे गेन बाजी के चलने के जादा चांसेस है तो इसलिए अगर बाट्समंस को यहां पे रन बनाने है तो पिच जएट सेसी की प्रोबेबल लिएवन की तो वो कुछ इस्तर से रहे सकते हैं, डवलू जहमान, आरहक, जेशर्मा, बि महंता, जी रभी, एच, हाजारिका, केदास, S हुसेन B जुकर B हसन और आहर अली इस तरह से रहेगी Z से से की Probability लियोन या Predicted Playing लियोन भी आपी से कह सकते है अब बात कहते है NSS की जो Probability लियोन है वो किस तरह से रहेगी तो वो इस तरह से रहे सकते है A दत्ता S कुमार J एहमद सवरबडे B छेत्री D दास B डेव उदेशंकर N दास A डालगपु राहूल सिंग इस तरह से रहेगी Predicted Playing या फिर Probability लियोन NSS की अब मैं कुछ प्लियर हो के स्टार्ट्स दिखाऊंगा जिससे की आप इनको लेके एक अच्छी टीम अपनी खुद की बना सकते चाहे वो ड्रीमल उनका आप हो या फिर कोई दूसरा आप हो तो सबसे पहले हम बात करेंगे सवरब डे की He has scored 49 run and also managed pick 5 wickets in this tournament जिया दोस्तों अभी तक उन्होंने मतलब सवरब डे ने अभी तक 49 run भी बनाए है और साथी साथ गेंस से भी उन्होंने अच्छा performance किया 5 wickets उनको अभी तक मिली है और साथी साथ बात करें तो इनको last match में जो था उसमें इनको man of the match का आवर्ड मिला था जिया दोस्तों player of the match का आवर्ड मिला था उन्होंने 48 run बनाए ते सोनारी टाउन के क्लब के खिला बी चेतरी की अगर बात करें तो ये भी काफी अच्छे player है he has scored 61 so far and 3 wickets slap पड़ अभी तक इन्होंने 61 run बना है और 3 wickets भी इनको हाथ लगी बी कर की बात करें तो in the last match against निर्वाना he has scored 20 run with the bat and pick 2 wickets in this in this tournament मतलब इस match में इन्होंने सिर्फ last match का मेरे पास अभी है तो इन्होंने मेरे मतलब यहाँ पे 20 run भी बना है और साथी साथ उन्होंने 4 wickets भी ली है 2 wickets ली है माप की जगा और अगर इनके और का पूरा spell भी इन्होंने खतन किया था अगर बात करें तो अगले जो hotpex है इनका performance थोड़ा सा इतना अच्छा तो नहीं है लेकिन फिर भी इनको हम hotpex में रखेंगे he scored 41 run in this tournament 41 run बना पाए अजित दत्ता ने जो की ठीक ठाक ही माने जा सकते तो अब चलते हैं टीम ड्री मिलियोन की टीम्स देख लेते हैं जिससे कि आपको अच्छे खासी अर्डिंग हो सकती है या फिर आप Grand League या Small League ज़रूर जीत सकते हैं तो इसके लिए हमें जाना होगा ड्री मिलियोन के एप पे जैसे कि आप देख पा रहे हम ड्री मिलियोन के आप पे आ चुके है और उस मैच को हमें देखना है यह यह वह मैच है जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं तो जैसे कि मैंने आपको हाइलाइट करके दिखा दिया है कौनसी मैच के बारे मैं बात कर आओ इस पर आपको क्लिक कर लेना है अगर आपने आप टक टीम नहीं बना है तो क्रियेट टीम पर क्लिक की जएगा लेकिन मैं आपको इडिट करके दिखाता जाओंगा किस को लेना किसको नहीं लेना है और फिर में क्याप्टन किसे बना सकते वह भी मैं दिखा देता हो तो कुल मिला के काफी एच्छी टीम है बनने वाल यह दोस्तों जिससे क्या ग्राइंड भी जिट सकते या फिर हाप स्मॉल लिग भी जिट सकते आच्छी खास अर्णिंग आपको ज़रूर हो सकते तो सबसे पहले हम कीपिंग के सेक्षन पर आ चुके है तो यहां पे चार कीपर है लेकिन लाप प्लेइंग है तो इनको में जरूर लोगा बैटिंग की बात करें तो दी दास को मैंने ले लिया यह दत्ता को भी लिया इनका पर्फरमस काफी अच्छा रहा है और स्टार्ट भी देखे हमने इनके और अली को में शामिल करूंगा या बैटिंग में ज्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं ह हमारे पास ऑल राउंडर में हमारे पास कुल मिला के चार अल राउंडर है बी डेप को मैं स्टीम में जरूर लूँगा जी रबानी को भी स्टीम में शामिल कर ला हूँ भी छेत्री को भी स्टीम में ले रहा हूँ और स्टीम में ले रहा हूँ तो देख सकते भी चेत्री को ले रहा हूं या पे बी जोती भी अच्छा परफॉमस कर रहें तो कुल मिला कि काफी अच्छ अच्छे गेंबाजों को हमने सिलेक कर लिया है इसके अलावा भी और कुछ चेंजेस आगले दो टीमों में हम करके देखेंगे कंटीनू पर क्लिक करते हैं देख ले तो जैसे के आप देख पारे सबसे जादा लोगों ने पसंती दी है सबसे पहले मैं आरह को किपिंग की बात कर रहे तो अगर बात करें बैटिंग की तो तीनी बल्लेबाजों को में ले रहा हो दीधास को ओर अली इसतर से तीनी बल्लेबाज येमेरपास लेकिन ऐल्रां डेपशन से damn box और चारों के चारों बेस्ट है आप इन मतलब आपको यह बैटिंग और बालिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं अगर गेनबाजी की बात करें तो आर सिंग वन बी जोती और एस हुसेन इस तरह से तीन अच्छे खासे गेनबाज है जिन्होंने काफी जब बालिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट देने वाले और अब तक अच्छा परफरमस भी किया है और साथ-साथ काफी लोगों ने इन पर दाव लगाया तो इसलिए इन दोनों को मैं अभी फिलाल क्याप्टन और वास क्याप्टन मना रहा हूँ अगली डो टीमों में ज्यादा से ज्यादा ग्रांड लिक के लिए इस टीम को क्लोज कर लेते सेव कर लेते और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ तो दूसरी टीम के अगर बात करें तो यहां पर देख सकते मैंने कीपिंग में चेंज कर लिया है आर हक की जगा पे जे एहमत को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है इनका भी परफरमांस ठीक-ठाक रहा है तो इनको भी एक टीम में कम से कम जरूर ले सकते बैतिंग की बात करें तो यहां पर फिरसे दी दास और दत्ता को लिया है लेकिन तीसरे जो प्लियर है यहां पर चेंज कर लिया है जे शर्मा को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ यह भी अच्छे खासे बैट्समन है और अभी तक ठीक ठाक परफॉर्मस कर चुके अगर अल्रॉंडर की बात करें तो यहां पर फिर से मेरे पाद चार अल्रॉंडर जरूर है लेकिन यहां पर भी मैंने कर लिया बीडेप को रखा ह है बीचे त्री को भी रखा है और एसडे को भी रखा है लेकिन चौते जो प्लियर है बी केर का हमने स्टार्स देखा ता काफी अच्छा था तो इनको भी मैंने इस टीम में ले लिया यह भी बढ़िया प्लियर है तो जोरूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं इनको अपनी पर 20 पॉइंट दे तो इसी वज़े से मैंने इनको यहां पर शामिल नहीं किया लेकिन आपको ज़रूर बता दूँए टॉप और में बल्ले बाजी करते तो हो सकता है यह कल खेले भी और ना भी खेले लेकिन खेलते अच्छा परफरमस भी कर सकते तो अगर आप चाहे तो इनको यहां पर ले सकते पर मैं नहीं लेने वाला बैटिंग की बात करें तो आर सिंग वन को फिर से ले लिया है लेकिन यहां पर और एक चेंज मैंने किया है बी जोती को लिया है पिछले टीम में एज जोती को नहीं ले पाय था एज जोती को इस टीम में शामिल कर लिया तो कुल मिला कि यह भी टीम काफी अच्छी बन चुके काफी चेंजेस करने के बावजुद अभी भी अच्छी टीम है गंटीणी पर क्लिक कर लेतें और देख लेतें capitalize क्याप्टन और कैप्टन किसे बना सकते तो इस टीम काप्टन पिछले टीम में मैंने बी छेत्री को वास काप्टन बना था लेकिन मैं इस टीम में उनको काप्टन मनाऊंगा अगर बी डेप को मैं वास काप्टन बना रहा हूँ अगर बात करें टेम प्रिव्यू की तो जैसे के आप पर देख पार है जे शर्मा को मैंने कीपिंग मिलिया इसके लाग कोई और शर्मा इस तर से तीन बल्ले बाजे यहां पर आल राउंडर में सबसे जादा और अप्शन है और अच्छे प्लियर है दोस्तों मतलब उनका परफोमस अच्छा है इसलिए मैं चार आल राउंडर ले रहा हूँ इस टीम में भी बी चेत्री एस डे बीडे और बीकेर कर तो चार अच्छे खासे ओल राउंडर है दोस्तों तो इनके साथ भी जाएंगे तो आपको काफे फायदा हो सकता है क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे परफोमस कर रहे है अगर बात करें गेनबाजी की तो आर सिंग बन को लिया है भी जोती को लिया है पि परफोमस कर सकते, तो काफे फायद फायदमन साबित हो सकता था इसकलन और थी काफी कंटर्ण बन को लिया तो बैधिchnya गिनों को खाया नवी परफोमस काफे लिए था है और शब्ल्ग केर सकता भी जाग कर चाहते कि दोड़ सें बने सेसं लिदे अरशाब दोस्ता है T लेकिन जादा से जादा Grand League के लिए उच करेंगे तो आपको काफी फायदा हो सकता है या फिर आप Grand League भी जित सकते हैं या फिर Grand League में अच्छी कासी अर्णिंग भी कर सकते हैं लेकिन Small League के लिए अगर आप यूज करना चाहें तो कर सकते हैं ये टीम उसके लिए भी काफी बढ देता हूँ जहाँ पर मैंने Keeping में फिर से आर हक को ले लिया है इसके लाँ कोई ज़्यादा ओप्षण नहीं है हमारे पास दोई ओप्षण थे तो और हको मैंने इस टीमें वापस ले लिया है बैटिंग पर चलते हैं इस बार मैं चार बल्ले बाजों के साथ जा रहा हूँ डी दास को ले रहा हूँ, ए दत्ता को फिर से ले रहा हूँ, यहाँ पे मैंने जे शर्मा को भी वापस लिया है और ए अली को भी यहाँ पे ले लिया है, तो अगर आप यहाँ पे कुछ चेंजेस करना चाहे तो कर सकते हैं, हाला कि पर्फॉर्मस इन सब का ज्यादा बेटर ह हाँ, इस कुमार को अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन हमें ड्रॉप करना होगा किसी एक प्लियर को, तो यहाँ पे हम जे शर्मा को ड्रॉप करते हैं, लेकिन जे शर्मा को ड्रॉप करके बात नहीं बनने वाली है दोस्तों, तो अभी हम इसी तर से टीम रखत थे या फिर आप चैन्जी करना चाह सकते आप चलते ऑल राणडर पर तो यह ससे कि शार बल्ल ब्लमाज लेचुस लिए टीदों मिले सकता हो भी डेव को में सकता हो भी चैटरी को बात करें तो यहां पर आर्सिंग तो रह नहीं वाले आर्सिंग वन इसके बाद मैंने यू शंकर दास को स्टीम में शामिल कर लिया इनका भी मैंने पर्फरमस आपको शायद दिखाया था अगर बात करें तो तीसरे जोए बी जोती को भी जरूर शामिल रखूंगा इस तरसे यह बी टेम काफी अच्छी बन चुके जरूर्वर पैश को भी अच्छी से इस कर सकते एक रेंटने पार क्लिक कर लेते होर ब्रुज कर लेते यह से का आप देख पार एक कीपिंग में हमारे पास आरक है इसके अला कोई और की पार नहीं है क्योंकि दो यह आप्शन थे और आल्रेडी हमने वह आप्शन ट्राइक कर लिए है और यहाँ पर फिर से आरक को मैं लेंगा अगर बल्ले बाजी की बात करें तो यहाँ पर मेरे पा आपके जिगा आल्राउंडर की बात करें तो तीन आल्राउंडर वही रहेंगे बी छेतरी इस डे और बी डेब चोथा आल्राउंडर हम नहीं ले पाएंगे क्योंकि चौर बैक्समन हमने आप लिए अगर बात करें गेंगा इनबाजी में तो यू शंकरदा से आर सिंग है आर सिंग वन बी जो ती भी इस टीम में शामील रखायत तो इस तरह से काफिए अच्छी टीम बणी है जरूर आप इस टीम को भी ग्रांड लिग के लिए यूज कर सकते हैं लेकिन फिर से कहोगा ज्यादा से ज्यादा ग्रांड लिग के लिए उसकीजिगा स्मॉल लिग के और यहां पर देख सकते मैंने इस टीम का आर सिंग वन को वाइस कैप्टन बनाया दोनों की डोनों बेस्ट है आप जरूर इन दोनों को क्याप्टन बनाएंगे तो काफी फायदेमन साबित हो सकता है एक काफी अच्छा उल राउंडर बैटिंग और बॉलिंग दोनों में तो कुल मिला के यह टीम भी काफी अच्छे फिर से काऊंगा ग्रांड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए उच कर सकते कोई प्रॉब्लिम नहीं कोई करते इस टीम को भी क्लोज कर लेते और आखिर में यह कौंगा दोस्तों अगर आपको लगता इन तीनों टीमों में अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते लेकिन ज्यादा चेंजिस मत की जिगा एक दो चेंजिस करेंगे तो कोई प्रॉब्लिम नहीं रहेगा तो आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो पसंद आयोगा अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेर और कमेंट जरू कर द आएगा और उनकी जगह पे आप किसको ले सकता है यह बाते मैं आपको बताऊंगा प्लेइंग इलन जब लाइन अपस आउट होगी तब तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यों धन्यवाद गुडबाई